सो हेलो गाइज़, कैसे हैं? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो गाइज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे एक फ़ोन आया हुआ है और ये फ़ोन बिल्कुल डेड कंडीशन के अंदर मेरे पास आया हुआ है। अगर हम इसको ऑन करने की कोशिश करें तो ये फ़ोन बिल्कुल भी ऑन नहीं हो रहा। और ये जो फ़ोन है इसको मेरे पास किसी टेक्नीशियन भाई ने सेंड किया और उनका कहना है कि इस फ़ोन के अंदर Shorting आया हुआ है और उस Shorting को हमें रिमूव करना है और उसके बाद गाइज़ इस फ़ोन को ऑन करना है। तो सबसे पहले हम इसको USB CHARGER पे लगा के देखते हैं कि क्या कंडीशन बन रही है। तो अगर आप स्क्रीन पे देखेंगे तो जैसे ही मैं यहाँ पे CHARGER को फ़ोन से कनेक्ट कर रहा हूँ तो USB CHARGER पे एक एम्पियर से ज़्यादा ये एक बार कंज्यूम करा और उसके बाद जीरो जीरो हो जा रहा है। देखिए नोटिस कीजिएगा, एक बार हल्का सा यहाँ पे फ्लक्चुएशन दिखाई दे रहा है, मतलब एक बार एम्पियर कंज्यूम किया और उसके बाद बिल्कुल जीरो जीरो। इसका मतलब ये है कि USB CHARGER पे कोई भी एम्पियर कंज्यूम नहीं कर रहा। एक बार ये एम्पियर कंज्यूम करता है फिर जीरो जीरो हो जा रहा है, या फिर USB CHARGER में एम्पियर फ्लक्चुएट कर रहा है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं फ़ोन की जो vph लाइन है उसके अंदर प्रॉब्लम है, vph लाइन के अंदर यहाँ पे Shorting आ रही है। तो USB CHARGER पे मैंने एक वीडियो बनाया जिसमें मैंने आपको डिटेल में बताया कि USB CHARGER से आप कौन कौन से जो फॉल्ट है उनको फाइंड आउट कर सकते हैं। फ़ोन को बिना खोले ही आप पता कर लेंगे कि फ़ोन के अंदर कहाँ पे प्रॉब्लम है। तो इस पर मैंने एक वीडियो बनाया, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, उस वीडियो को भी आप जाके देख सकते हैं। तो गाइज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने फ़ोन को ओपन कर लिया है। तो एक बार बैटरी को अच्छे से कनेक्ट करके हम ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे फ़ोन ऑन नहीं हो रहा, तो अभी एक बार हम CHARGER से इसको कनेक्ट कर दे रहे हैं। देखिएगा बैटरी हमने लगा दिया, लेकिन फ़ोन के अंदर कुछ भी यहाँ पे शो नहीं कर रहा, ना तो चार्जिंग का लोगो आ रहा है ना फ़ोन ऑन हो रहा है। और USB CHARGER पे ये एक बार एम्पियर लेता है और उसके बाद ये जीरो जीरो हो जा रहा है, यानी ये इंडिकेट एक मतलब एक संकेत दे रहा है कि कहीं ना कहीं इसके अंदर जो vph की लाइन है उसमें Shorting बना हुआ है। तो अगर मैं आपको बोर्ड दिखाने की कोशिश करूँ तो पीछे भी यहाँ पे जो पतरे हैं उसको निकालने की कोशिश की है और इस साइड से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो पतरे हैं उनको निकाल दिया गया है और यहाँ पे कुछ जो कंपोनेंट हैं, कुछ जो कैपेसिटर उनको निकाला गया है, लेकिन यहाँ पे जो फ़ोन है उसकी Shorting नहीं निकली। और उसके बाद ये जो फ़ोन है इसको मेरे पास सेंड कर दिया। तो अभी गाइज़ हम इसमें देखेंगे कि Shorting कहाँ पे आ रही है और उसके बाद गाइज़ हम इसकी जो Shorting है उसको निकालने की कोशिश करेंगे और देखते हैं कि फ़ोन कंप्लीट ऑन होता है या फिर नहीं होता। सबसे पहले हम फ़ोन के अंदर जो Shorting है उसको चेक करेंगे कि कौन सी लाइन शॉर्ट है और उसके बाद गाइज़ मैं आपको बताऊंगा कि किस लाइन पे आपको कितना एम्पियर डालना है, कितना वोल्टेज डालना है। पूरा डिटेल में मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कैसे Shorting को आपको रिमूव करना है और कहाँ पे वोल्टेज डालना है, इसके बारे में गाइज़ मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊँगा। तो वीडियो के साथ गाइज आप शुरू से लेकर एंड तक बने रहिए और वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना ताकि ऐसे ही आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन गाइज आपको यहाँ पे कंटिन्यू मिलता रहे। तो सबसे पहले गाइज हम बैटरी कनेक्टर पे Shorting है उसको चेक करेंगे कि बैटरी कनेक्टर पे Shorting है या फिर नहीं है। तो इस साइड अगर गाइज मैं यहाँ पे आपको चेक करवा रहा हूँ तो देखिए ये हमारी नेगेटिव लाइन है, तो यहाँ पे बिल्कुल जीरो जीरो आ रहा है। और इस साइड देखेंगे तो चार सौ प्लस आ रहा है, मतलब ठीक है, इसकी रीडिंग कोई दिक्कत नहीं है। और इस साइड देखेंगे तो यहाँ पे गाइज 500 के अंदर अंदर आ रहा है, 500 से ऊपर भी जा रहा है, लेकिन यहाँ पे फ्लक्चुएशन भी चल रही है, मतलब फ़ोन के अंदर हाफ Shorting बना हुआ है, ठीक है। तो गाइज अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे गाइज या तो जीरो आना चाहिए था, यानी OL आना चाहिए था, या फिर यहाँ पे 1000 से प्लस आना चाहिए था, उस टाइम पे इसमें Shorting नहीं रहता। लेकिन यहाँ पे 500 के आसपास में ये जो रीडिंग है ये हमें नज़र आ रही है, इसका मतलब फ़ोन के अंदर हाफ Shorting बना हुआ है। तो चलिए मल्टीमीटर को मैंने यहाँ पे बीप बजर मोड पर यहाँ पे सेट कर लिया है और अभी हम इस, इसके अंदर जो vph लाइन है उस पर एक बार चेक करेंगे कि vph लाइन पे Shorting है या फिर नहीं है, क्योंकि हमने जो Idea लगाया है उसके हिसाब से इसकी जो vph लाइन है उसमें प्रॉब्लम होनी चाहिए। तो चलिए एक बार vph लाइन पे लगे जो कैपेसिटर उनको चेक कर देते हैं। तो एक बार यहाँ पे हम चेक कर ले रहे हैं, देखिए कोई भी जो कैपेसिटर वो शॉर्ट नहीं है। एक बार कॉइल भी चेक कर ले रहे हैं कहाँ पे बीप आ रहा है। अगर आप मल्टीमीटर में लाइट देखेंगे, जैसे लाइट जल रही है वहाँ पे बीप का साउंड आ रहा है, बीप का साउंड आपको सुनाई नहीं दे रहा है। देखिएगा अगर यहाँ पे देखेंगे तो ये वाला जो कैपेसिटर है वो यहाँ पे शॉर्ट आ रहा है, देखिए दोनों साइड से ये बीप कर रहा है, देखिएगा यहाँ पे नहीं है Shorting, देखिएगा, और यहाँ पर भी नहीं है। और अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो देखिए ये वाला जो कैपेसिटर है ये भी गाइज यहाँ पे बीप कर रहा है, ये वाला जो कैपेसिटर है ये भी यहाँ पे शॉर्ट है। यहाँ पे गाइज ये जो पीएम के अगल बगल में जितने छोटे छोटे आपको कैपेसिटर नज़र आ रहे हैं ये सभी गाइज vph लाइन के कैपेसिटर हैं, ये सब बीप करेंगे। अभी आप देखना जितने भी मैं कैपेसिटर यहाँ पे चेक कर रहा हूँ ये सब vph लाइन के कैपेसिटर हैं और सब बीप कर रहे हैं, देखिए। और गाइज एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि कोई भी जो कैपेसिटर है वो दोनों साइड से अगर बीप करता है और एक साइड से वहाँ पे अगर आप रीडिंग देखेंगे तो एक साइड से बिल्कुल जीरो जीरो आएगा और एक साइड से कुछ रीडिंग आपको देखने को मिलेगी 2 3 5 8 10 तक हो सकती है। वो जिस साइड में रीडिंग ज़्यादा आ रही है उस उस साइड में उसका प्लस का पॉइंट होता है और उसी साइड पे गाइज आपको वोल्टेज डालना होता है। हमेशा इस बात को आपको गाइज ध्यान में रखना है कि कैपेसिटर अगर शॉर्ट आ रहा है, दोनों साइड से अगर बीप आ रही है तो जिस साइड में रीडिंग ज़्यादा आ रही है उस साइड में उसका प्लस होता है, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये vph की कॉइल लगी हुई है, तो इसको गाइज एक बार चेक कर लें। देखिए ये भी बीप कर रही है यहाँ पे, देखिए अंदर की साइड अगर मैं चेक कर रहा हूँ तो बीप कर रही है और बाहर की साइड अगर मैं चेक कर रहा हूँ तो यहाँ पे भी ये बीप कर रही है, यानी इसकी जो कहीं ना कहीं vph लाइन है वो गाइज यहाँ पे शॉर्ट मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। देखिएगा ये वाले जो कैपेसिटर है उनको भी चेक कर ले रहा हूँ, देखिए सभी बीप कर रहे हैं, यानी vph की जहाँ जहाँ लाइन जा रही है वहाँ पे जितने भी कैपेसिटर लगे हुए हैं सब गाइज बीप करेंगे। पूरी vph जो लाइन है वो यहाँ पे शॉर्ट नज़र आ रही है, यानी कोई ना कोई एक ऐसा कैपेसिटर है जो यहाँ पे शॉर्ट हो चुका है, तो उसको गाइज हम फाइंड आउट करेंगे। और अभी इस गाइज इसको फाइंड आउट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि इसके अंदर हमें रोजिन को अप्लाई करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे कुछ कंपोनेंट भी निकाले गए हैं, लेकिन यहाँ पे जो फ़ोन की Shorting है वो रिमूव नहीं हुई, ठीक है। तो अभी गाइज हम क्या करेंगे कि इस पर पहले रोजिन अप्लाई करेंगे और रोजिन अप्लाई करने के बाद इस पर वोल्टेज डालेंगे। वोल्टेज कितना डालेंगे, हम यहाँ पे 4.2 वोल्टेज डालेंगे और 5 एम्पियर यहाँ पे हम इंजेक्ट करने वाले हैं, ठीक है। और वो वोल्टेज कहाँ पे इंजेक्ट करने वाले हैं वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो पहले हम यहाँ पे जो रोजिन है उसको अप्लाई कर दे रहे हैं। तो जब तक गाइज हम रोजिन अप्लाई कर रहे हैं तब तक गाइज आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए।
और गाइज इस वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन गाइज आपको यहाँ पे तुरंत मिल जाए, ठीक है। और अगर गाइज आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है और अगर गाइज आप हमसे ऑफलाइन का कोर्स करना चाहते हैं तो इसके लिए गाइज आप हमसे संपर्क कर सकते हैं या फिर गाइज आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं, पूरी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो फाइनली गाइज आप यहाँ पे अगर देख रहे हैं तो मैंने यहाँ पे बोर्ड के ऊपर रोजिन अप्लाई कर दिया। रोजिन मैंने उस साइड पे अप्लाई किया है जिस साइड में पीएम और पीएमआई लगा हुआ है, ठीक है। क्योंकि अगर वीपीएस की लाइन में शॉर्टिंग आ रही है तो कहीं ना कहीं इसी सेक्शन से हमें जो शॉर्टिंग वो देखने को मिलेगी, या फिर नेटवर्क के जो सेक्शन होता है उसमें वीपीएस लाइन ज़्यादा शॉर्ट होती है। अभी गाइज हम डीसी से यहाँ पे वोल्टेज डालने वाले हैं, 4.2 वोल्टेज और 5 एम्पियर पे मैंने डीसी को यहाँ पे सेट करके रखा हुआ है। और ये जो वोल्टेज मैं यहाँ पे डालने वाला हूँ ये डालूंगा मैं यहाँ पे वीपीएस की जो कॉइल लगी हुई उस पर, ठीक है, क्योंकि उससे गाइज हमें शॉर्टिंग का पता काफ़ी जल्दी चल जाएगा। अगर हम ये बैटरी कनेक्टर पे डालेंगे तो वो ऐसा भी हो सकता है कि हमें शॉर्टिंग ना मिले, ठीक है। इसलिए गाइज मैं डायरेक्ट यहाँ पे वीपीएच की जो कॉइल है उस पर यहाँ पे वोल्टेज डाल रहा हूँ। देखिए वोल्टेज मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ और आप यहाँ पे देखना कि शॉर्टिंग कहाँ पे आ रही है। तो एक बार मैं हल्का सा टच करूँगा वीपीएच की जो कॉइल है उस पर एक बार हल्का सा टच करूँगा। देखिए गाइज मैं यहाँ पे हल्का सा टच कर रहा हूँ, देखिए अभी कुछ नहीं हुआ। अभी गाइज एक बार डीसी को मैं सेट कर लेता हूँ अच्छे से। यहाँ पे डीसी ऑफ हो चुकी है तो यहाँ पे डीसी को मैंने यहाँ पे ओके कर दिया है। अभी देखना गाइज हल्का सा मैं यहाँ पे वीपीएच पे वोल्टेज डालूंगा। देखिए वीपीएच की कॉइल पे मैंने हल्का सा यहाँ पे टच किया। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एक जो कैपेसिटर है उसका जो रोजिन है वो यहाँ पे मेल्ट हो चुका है। देखिए वीपीएच की जो कॉइल लगी हुई है उसके बाहर की साइड में यहाँ पे वोल्टेज डाल रहा हूँ। अगर ये वोल्टेज मैं अगर बैटरी कनेक्टर पे डालता तो ऐसा भी हो सकता था कि ये कैपेसिटर यहाँ पे मुझे शॉर्ट ना मिलता, ठीक है, इसका जो रोजिन है वो मेल्ट नहीं होता, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो लाइन है शॉर्ट हुई है उस पर मैं उतना ही वोल्टेज डाल रहा हूँ जितना उसको चाहिए, यानी वीपीएच हमारा 3.7 से लेकर 4.2 वोल्टेज तक होता है। इसलिए गाइज मैंने यहाँ पे डायरेक्ट 4.2 वोल्टेज डाल दिया, पाँच पाँच एम्पियर डाल दिया। और वो भी गाइज मैंने यहाँ पे जो वीपीएच की जो कॉइल है उसके बाहर की साइड डाला है। अंदर की साइड अगर ये वोल्टेज डालता तो ये जो कॉइल है वो भी हीट हो जाती, इसलिए मैंने इसको बाहर की साइड डाला। और बाहर की साइड जैसे ही मैंने डाला तो ये जो कैपेसिटर है इसका जो रोजिन है वो मेल्ट हो गया, क्योंकि डायरेक्ट इस पर करंट गया और ये शॉर्ट है, शॉर्ट होने से ये गर्म होगा, गर्म होने से इसका जो रोजिन है वो मेल्ट हो गया। तो उस कैपेसिटर को मैंने यहाँ पे रिमूव कर दिया है। देखिएगा अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो रिमूव कर दिया। अभी गाइज इसकी शॉर्टिंग मैं चेक कर ले रहा हूँ तो देखिए एक साइड पे कोई भी बीप यहाँ पे नहीं आ रहा। देखिएगा मैं आपको अच्छे से यहाँ पे चेक करवा रहा हूँ। देखिए इस कॉइल पे भी आप अगर पहले हम चेक किए थे तो बीप आ रहा था, अभी आप अगर देख रहे हैं तो कोई भी बीपीएन नहीं आ रहा। और अगर मैं यहाँ पे रीडिंग चेक कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे रीडिंग आ चुका है 200 की समथिंग, थोड़ा कम आ रहा है रीडिंग, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलेगा। और ये जो कैपेसिटर निकाला था एक साइड यहाँ पे बीप कर रहा था, अभी देखना यहाँ पे रीडिंग आ चुका है। कहीं ना कहीं शॉर्टिंग इसकी यहाँ पे निकल चुकी है। तो एक बार हम यहाँ पे जो बैटरी कनेक्टर उस पर चेक कर ले रहे हैं, साढ़े चार सौ प्लस आ रहा है, ठीक है।
देखिए यहाँ पे गाइज आप अगर देखेंगे तो 1000 प्लस हो चुका है। या तो OL आना चाहिए या फिर 1000 प्लस आना चाहिए। पहले यहाँ पे 500 के समथिंग आ रहा था, यानी कि यहाँ पे हाफ Shorting बना हुआ था, लेकिन अभी इसकी Shorting निकल चुकी है। जो कैपेसिटर मैंने यहाँ पे रिमूव किया वो शॉर्ट था, जिसको मैंने यहाँ पे निकाल दिया है। और निकालने के बाद अभी गाइज हम चेक करेंगे कि फ़ोन हमारा ऑन होता है या फिर नहीं होता। 110% गाइज हमारा जो फ़ोन है वो ऑन होना चाहिए। अगर इसमें कोई दूसरी प्रॉब्लम नहीं है तो फ़ोन हमारा ऑन हो जाएगा। तो इस प्रकार से गाइज आपको वोल्टेज डालना होता है। अगर आप किसी भी लाइन पे वोल्टेज डाल रहे हैं तो उसका आपको पता होना चाहिए कि कौन सी लाइन है वो, ठीक है। अगर वन पॉइंट की वन पॉइंट जीरो वोल्टेज की लाइन है तो उस पर उतना ही वोल्टेज डालना है। 1.8 वोल्टेज की लाइन लाइन है तो 1.8 वोल्टेज ही डालना है। तो फाइनली गाइज हमारा जो फ़ोन है वो यहाँ पे ऑन हो चुका है। अगर गाइज आपको फुल Shorting, हाफ Shorting और लीकेज भी अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए, बिल्कुल डिटेल में, तो गाइज आप कमेंट करिएगा, आने वाले वीडियो के अंदर मैं आपको उसके बारे में ज़रूर बताने वाला हूँ। तो फाइनली गाइज हमने यहाँ पे जो फ़ोन है उसको ऑन कर दिया है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन गाइज आपको यहाँ पे कंटिन्यू मिलता रहे।